बरौनी प्रखंड अंतर्गत सिमरिया गंगा घाट पर नागपंचमी के अवसर पर गंगा में कुश बांधने के लिए उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़, सुरक्षा के दिखे पुख्ता इंतजाम। विदित हो कि नाग पंचमी के अवसर पर जहां एक तरफ भगवान नाग देवता की पूजा की जाती है, वहीं कुश को बांधा जाता है। यह एक पौराणिक, परंपरागत और प्रचलित व्यवस्था है। इसको लेकर बरौनी प्रखंड अंतर्गत सिमरिया गंगा घाट पर बड़े ही आस्था, विश्वास और आह्लादित ढंग से पौराणिक व्यवस्थाओं के अनुरूप गंगा नदी में खड़े होकर कुश बांधने के लिए सैकड़ों की संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी। हालांकि इस अवसर पर सुरक्षा के काफ़ी पुख्ते इंतजाम देखे गए। जानकारी देते हुए श्रद्धालुओं ने बताया कि मानव जो है यह एक ऐसा जीव है जो जीव जंतु, पेड़ पौधे, वनस्पति वृक्ष सबों को बड़े ही आस्था और आह्लादित ढंग से मानता है और समय समय पर उनकी पूजा भी करता है। विदित हो कि यह नाग पंचमी नाग देवता को समर्पित है और इसमें भगवान नाग की पूजा की जाती है। साथ ही वैधानिक और पौराणिक मान्यताओं के अनुसार कुश को बांधा जाता है। हालांकि शास्त्रगत व्यवस्थाओं के अनुरूप इनमें एक से बढ़कर एक प्रचलित कहानियां हैं। लोग इसे मानते हैं, जानते हैं, पूजते हैं। हालांकि इनको लेकर सुबह से ही गंगा नदी पर श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी रही और वैधानिक मंत्रोच्चारण के बीच मां गंगा का पूजन किया गया, उनकी आरती की गई और उसके बाद कुश को बांधने की प्रक्रिया शुरू हुई। वहीं इसको लेकर स्थानीय लोगों ने इन चीज़ों को भी बताया कि इससे यह मान्यता है कि भगवान नाग देवता वर्ष भर किसी भी व्यक्ति को अहित नहीं करते हैं। हालांकि यह एक मान्यताओं के अनुरूप पूजा की जाती है और इस पूजा को परम पारंपरिक स्वरूप देकर परंपरागत ढंग से उसे पिरोया जाता है, सजोया जाता है और इन चीज़ों में लोग बड़ी ही आस्था और भक्ति विश्वास दिखाते हैं।